डियर स्टूडेंट, आज की क्लास में हम एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ने वाले हैं, that is vibration isolation. नाम ही रिप्रेजेंट कर रहा है Vibration isolation, मतलब अब Vibration को आइसोलेट करना है। Isolation वर्ड या Vibration के मैग्नीट्यूड को कम करना, उसके amplitude के मैग्नीट्यूड को कम करना, बात एक ही है। हम देख रहे हैं कि जैसे ही हम लोगों ने एक स्प्रिंग मास सिस्टम लिया था, उस स्प्रिंग मास सिस्टम में एनालिसिस किया, नेचुरल फ्रिक्वेंसी फाइंड आउट की, उसकी differential equation ड्राइव की, फिर हम लोगों ने डैम्पर लगाया। डैम्पर लगाने के बाद अब मैं आ गया था Forced Vibration में, जिसमें मैं एक्साइटेशन फोर्स दे रहा हूं अगर एक कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का एक फ्रीक्वेंसी के साथ, ठीक है। फिर मैं मशीन्स पे पहुंच गया तो दो तरीके की देखी, एक रेसिप्रोकेटिंग एक रोटरी। दोनों केस में अनबैलेंसिंग के कारण Vibration हो रहे थे, एक्साइटेशन फोर्स आ रहा था, and due to that unbalance excitation force हम लोगों ने उसमें स्टेडी स्टेट amplitude कैलकुलेट किए। बहुत अच्छी। यहाँ उसके बाद अब हमें ये देखना है कि जो मशीन है वो मशीन में खुद के ही Vibration होंगे, क्योंकि अगर रोटरी पार्ट है तो वो रोटरी अनबैलेंसिंग देगा, वहां पर अगर रेसिप्रोकेटिंग पार्ट है तो रेसिप्रोकेटिंग Unbalance होगा। आप लोगों ने देखा होगा किसी वर्कशॉप की बात अगर अपन करें, for example drill machine is there, lathe machine is there, mechanical machines की बात करूं तो drill machine, lathe machine is there, CNC is also there. ऐसे केसेस में आप लोगों ने देखा होगा कि हम एक कंक्रीट के सरफेस पे उन्हें इंस्टॉल कर, वो इसलिए कि मान लो आप ड्रिल मशीन यूज कर रहे हो और वो ड्रिल मशीन अगर सीधे के सीधे फ्लोर पे रखी हुई है, वो फ्लोर पे रखा हुआ है, हमने चालू कर दिया, क्योंकि मशीन का खुद भी Unbalance है। आप अभी देखा था अपन ने कि मशीन्स में हमेशा Unbalance फोर्स रहेगा, Unbalance फोर्स रहेगा यानी Vibration रहेगा, तो वो जो फोर्स है उसके कारण जो amplitude है Vibration के, वो फ्लोर से कहीं दूसरी मशीन में ना ट्रांसमिट हो जाए। ठीक है, क्या बोला मैंने कि अगर कोई वाइब्रेटिंग कोई भी मशीन है, जैसे मान लो ड्रिल मशीन है, साथ में लेथ रखी है, लेथ पे भी ऑपरेशन हो रहा है, बाजू में सीएनसी में भी ऑपरेशन हो रहा है और आपके ड्रिल पे भी ऑपरेशन हो रहा है, सारी चीजें आपने सेट कर दी, बट आपने ये नहीं सेट किया, उसे डायरेक्ट फ्लोर पे इंस्टॉल कर दिया। Once you install on the floor, आपने ड्रिल मशीन चालू कर दी, या सीएनसी प्रिसाइजली काम कर रही है।
और यहाँ पर आपकी लेथ काम कर रही है, तो जैसे ही ड्रिल चालू किया, ड्रिल के जो अनबैलेंस फोर्स है वो ट्रांसमिट हो गए फ्लोर से बाजू वाली आपकी साइड वाली लेथ मशीन पे या सीएनजी सीएनसी मशीन पे। जैसे ही ट्रांसमिट हुए, अब उसमें एक अनदर टाइप ऑफ उस मशीन के Vibration तो है ही, आपने देख लिया मशीन के Vibration, रोटरी Vibration आपने देख लिया, रेसिप्रोकेटिंग देख लिया, उस मशीन के Vibration उसके हिसाब से आपने डैम्पिंग वैम्पिंग सब लगा के इंस्ट्रूमेंट को बना दिया कि भैया अब इसमें जो भी ऑपरेशन होंगे वो। बट आपने इसके लिए क्या किया, दूसरी मशीन के Vibration के लिए क्या किया, उसका मशीन, अब वो ड्रिल चल रही है, ड्रिल के जो एक्साइटेशन जो अनबैलेंस फोर्स है वो फ्लोर के थ्रू ट्रांसमिट होके लेथ में आ गए। तो ऐसे केसेस में हम लोगों को वो जो मशीन के Vibration है उसको आइसोलेट करना होता है। उसके लिए आपने देखा होगा कि मैं हमेशा एक कंक्रीट के स्ट्रक्चर पे रख देता हूं। अभी हम जो करेंगे वो करेंगे vibration isolation using spring and damper system. हम जो डेरिवेशंस करेंगे आगे जाके, क्योंकि यहां पर मुझे दो चीज पढ़नी है Vibration isolation में। पहला कि जो फोर्स ट्रांसमिट हो रहा है, Force Transmissibility, कितना फोर्स ट्रांसमिट हो रहा है और उनको रोकूं कैसे। तो मैं Vibration isolation यूजिंग स्प्रिंग, बड़े बड़े स्प्रिंग्स पे मशीन को रख दूं तो जो भी फोर्स उसमें ट्रांसमिट होगा वो स्प्रिंग में जाके रुक जाएगा, वो फ्लोर से दूसरी मशीन में ट्रांसमिट नहीं होगा। तो यही सब चीजें हम लोगों को पढ़नी है अपकमिंग क्लासेस में vibration isolation point of view से, कि अगर कोई मशीन वर्किंग कंडीशन में है तो उसके Vibration के जो amplitude है वो कितने ट्रांसमिट हो रहे हैं फ्लोर के थ्रू किसी और सिस्टम में। ठीक है। So in the upcoming classes we are going to derive the relation for vibration isolation using spring and damper also. Thank you.